देखें अपने आप नीचे जा रहा है और जितनी इसको जरूर तय चिदर भर जाएंगे तो यह अपने आप ऊपर तक आ जाएगा यह देखें और यह कोई बनावती बाते नहीं यह पूरे साइंस आधारित बाते हैं इसमें औक्सेजन नहीं रहेगा तो कीट पतक नहीं लगेंगे और यह पूरे शाल सुरख्षित रहेगा हमारे दूजरगी सित्र अनाज को सुरख्षित रखते थे लेकिन आज के इस रहसानिक यूग म हैं हमारे जो डॉक्टर हैं साइंटिस्ट हैं वो किसानों को बदा देते हैं कि आप इसमें सुलफास की गोलें डाल दो जहर की गोलें डाल दो उनका कुछ दिन पर भाव रहता है और वो दूस्परिणाम बहुत जादा होते हैं एक मिने बाद फिर कीट लगने सुरू हो जात कितने अच्छी मुव की डेसी उराइटी है इसमें भी हमने बालूड लगया है यह दूसरी किसम है दो डेशी चना होता है वह इसमें भी हमने डाल रख्या है啊 यह हमारी हुर्ड हरह कि पफ़ले साल की है औ अभिए तक यह देखो बिल्कुल कोई किड़ा नहीं ब्लकुल तो इसमें भी हमने मिट्टी डाल दी है. यह दूसरी बढ़ी टंकी है, इसमें भी आहड़र स्टोर करके हमने यह बालू डाल दिया है. यह यह पूरी चने की भड़ी है और इसमें चना डाल के ओपर से बालू मिट्टी डाल दी है, तो पूरी तरह सुरकशितconstug तो मेरी सब साथियों से ये विंती है कि ऐसे पुराने प्रम्पराजत तरीके अपनाएं और अपने अनाज को सुरक्षित रखें और जहर से बचें नमस्ते